नमस्कार, News4nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ Ranjan Singh. आपको बता दें कि विधानसभा की दो सीटों पर उपचुनाव हुए, परिणाम आ गए, जेडीयू ने जीत हासिल कर ली। इन तमाम बातों को आप भी जान रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात, लालू प्रसाद यादव बिहार की राजनीति में बड़ा चेहरा कहा जाने वाला है, लेकिन आखिरकार लालू प्रसाद यादव चुनाव प्रचार में तो गए ही। तस्वीरें आपने भी देखी कि किस तरीके से लालू प्रसाद यादव ने चुनाव प्रचार किया। तेजस्वी यादव ने कैंप किया, बावजूद नीतीश कुमार की ही चली। नीतीश कुमार ने पांच सभा किया, लेकिन कुल मिलाकर बात कर ले तो जो जनसभा कहा जाए जो तेजस्वी यादव ने किए तो बयालीस जनसभा तेजस्वी यादव ने किए, लेकिन नीतीश कुमार की पांच रैली जो है वो उन पर भारी पड़ी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस बार जो उपचुनाव हुआ उसमें Lalu Yadav का सिक्का क्यों नहीं चला, इस बात की जानकारी हम आपको विस्तार से देते हैं। बिहार में असेंबली की दो सीटों के लिए हुए उपचुनाव के परिणाम चौंकाते नहीं हैं, इसीलिए कि दोनों सीटें पहले से ही जेडीयू की थी और इस बार भी उसके उम्मीदवार विजयी हुए। अलबत्ता इस उपचुनाव में कई ऐसे संकेत दिए हैं जिन पर सत्ता दल और विपक्ष को मंथन करने की आवश्यकता होगी। पहला बड़ा संकेत यह है कि आरजेडी अकेले बिहार में सबसे ताकतवर होती दिख रही है। 2020 के विधानसभा चुनाव में आरजेडी 75 सीटों पर कामयाबी के साथ अकेले सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी और आज भी उसका तेवर बरकरार है। दूसरा संकेत यह है कि आरजेडी में Lalu Yadav का अब प्रशासक दूसरी संकेत यह है कि आरजेडी में Lalu Yadav का अब अप्रासंगिक हो गए हैं। पिछले विधानसभा चुनाव में उनकी मौजूदगी के बावजूद तेजस्वी ने अपना करिश्मा दिखाया था और इस बार भी दोनों सीटों के परिणामों से साफ है कि Lalu Yadav के जादू का असर अब नहीं रहा। दरअसल Lalu Yadav जिस दौर के करिश्माई चेहरे रहे हैं वह दौर अब खत्म हो रहा है। नई पीढ़ी उनके लटके झटके सुनने की अभ्यस्त नहीं है, उससे युवा चेहरा आकर्षित करता है। नई पीढ़ी बदलाव चाहती है और बदलाव के लायक तेजस्वी को समझ रही है, इसीलिए दूसरी बड़ी पार्टी बनकर वह उन सीटों पर भी दिख रही है जहां सत्ताधारी दल का पहले से कब्जा था। तारापुर में जितने कम अंतर से जेडीयू ने जीत दर्ज की वह उसके लिए खतरे की घंटी है। अगर कांग्रेस ने वोट काटे नहीं होते तो आरजेडी तारापुर की सीट तो पक्का निकाल लेती।
उपचुनाव का संकेत यह भी है कि बिहार में विपक्ष दलों का महागठबंधन अगर बरकरार रहा तो सत्ताधारी एनडीए को मात देने में उससे ज्यादा मुश्किल नहीं होगी। यानी कांग्रेस को खारिज करना आरजेडी की सेहत के लिए ठीक नहीं। चिराग पासवान और कांग्रेस ने लगभग छह छह हजार वोट का नुकसान किया। चिराग पासवान तो अभी किसी खेमे में नहीं है और आने वाले समय में भी वह अपना अलग वजूद रखना चाहते हैं, तो उनकी भूमिका महज वोट कटवा दल के नेता की रह गई है। उन्हें अपने पिता की तरह मौसम विज्ञान बनना होगा या नफा नुकसान की परवाह किए बगैर किसी एक खेमे के साथ दबंगता के साथ रहना पड़ेगा। अगर बिहार एनडीए से उनका भटकाव नहीं हुआ तो जेडीयू की ताकत इस चुनाव में बड़ी हुई रहती। उसी तरह महागठबंधन से कांग्रेस अलग नहीं हुई होती तो एक सीट पर महागठबंधन उम्मीदवार की जीत तो पक्की थी। बिहार की राजनीति में लालू प्रिया, लालू प्रसाद यादव की प्रासंगिकता की अगर बात करें तो किसी जमाने में उनके लटके झटके का नुस्खा जरूर कारागार था। लगभग चार साल बाद बिहार आकर उन्होंने वही प्रयोग दोहराया, लेकिन वह बिल्कुल बेअसर रहा। कांग्रेस प्रभारी भगचोरन कहना, नीतीश कुमार के विसर्जन की बात कहना उनके किसी काम नहीं आया। अपने अंदाज में उन्होंने कोई बदलाव नहीं किया। यानी यह बात साफ है कि राजनीति में भी इनोवेशन आवश्यक है। समय समय पर चुनाव जीतने के तरीके बदलने होंगे। बिहार एनडीए की बात करें तो इसमें सबसे बड़ी खराबी पहले के मुकाबले यह आई कि इसके दो बड़े दल भाजपा और जेडीयू आसान तरीके से सरकार नहीं चला रहे हैं। नीतीश कुमार अपने चुपचाप काम के अंदाज में इससे जाहिर भले ना करते हों, लेकिन दोनों दलों के नेता मौके बेमौके एक दूसरे की टांग खिंचाई से बाज नहीं आते। पहले जो रुआब नीतीश कुमार का था वह इकबाल नहीं दिखता। सहयोगी दल के रूप में कुछ महीनों तक छोड़ दे तो भाजपा 16 साल से उनके साथ है। ऐसे पहली बार हुआ है जब भाजपा के विधायक, पार्षद या पार्टी पदाधिकारी उनकी सरकार पर सवाल उठा रहे हैं। इसका असर तो जन मानस पर पड़ता ही है, इसलिए बिहार एनडीए को काफी सतर्क रहना होगा और भीतरघाती अंदाज से बयानबाजी बंद करनी होगी। दूसरे राज्य में हुए उपचुनाव में कांग्रेस का प्रकटीकरण जिस तरह हुआ है उसके लिए नैतिक ताकत और परिणाम है। यह संदेश दिया है कि कांग्रेस को कमतर आंकने की भूल कोई ना करे। दरअसल कांग्रेस के साथ भी यही संकट है कि एका और सम असमंजस का घोर अभाव है। जी तेईस जी तेईस या ऐसे नाराज नेताओं ने कांग्रेस घिरी हुई है। कांग्रेस डिक्टेटर स्टाइल का नेतृत्व सुहाता है।
इंदिरा गांधी हो या सोनिया गांधी, खत्म होने का कगार पर खड़ी कांग्रेस को अपने डिक्टेटर अंदाज के नेतृत्व से ही पुनरावर्जित किया है। यानी कांग्रेस को कम आंकना एनडीए के लिए मुश्किल भरा कदम हो सकता है। तो लालू प्रसाद यादव पिछले अंदाज में ही आए आज से चार साल पहले, जिस तरह से उन्होंने प्रचार प्रसार किया, लटका हुआ झटका हुआ सुनाया था, उसी प्रकार इस बार भी उन्होंने इस्तेमाल किया, लेकिन वो जो कहा जाए कि वो चला नहीं, क्योंकि ऐसा मान के चला जाए कि राजनीति में भी इनोवेशन जरूरी है, क्योंकि बदलाव जरूरी है। जिस तरह से 2020 विधानसभा चुनाव हुआ तो तेजस्वी यादव सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरे, तो यानी कि कहा जाए कि इनोवेशन हुआ, बदलाव हुआ। कहा जाए कि एक युवा ने जब कमान संभाली तो लोगों ने उस पर भरोसा जताया, लेकिन लालू प्रसाद यादव जब चुनाव प्रचार में आए तो कहीं ना कहीं उनका वो अंदाज जो चार साल पहले था वही वापस लौटा, लेकिन जनता को यह जचा नहीं, क्योंकि तेजस्वी यादव जिस तरीके से चुनाव प्रचार करते हैं और Lalu Yadav अपने अंदाज में उन्होंने उसी प्रकार से चुनाव किया। लेकिन अब इनोवेशन राजनीति में भी बेहद ज़रूरी है। इस तरह से जो परिणाम आए हैं इसके अनुसार तो यही कहा जा सकता है। बने News4nation के साथ, नमस्कार।